दोस्तों मैं गिता अंचली मसाला चम्मच मैं आपका स्वागत करती हूं आज हम बनाने जा रहे हैं प्रत स्पेशल भूंदी का अरायता 200 ml दही लिया ना चाहें थाज पी ले सकते 1 चुताई मसाला चम बनानमक लाल मच्श्च 1-2 चौथाई मसाला चम जीरा 1 चौथाई मसाला चम घीर हीम लिया यादा चम्मच नाल मिक टहने हिसाँ लिए लाइता मसाला घंतgarगता है अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप पेट सकते हैं और तड़का लगाने के लिए मैंने लिया है रिफाइंड ओई और एक तड़का पेंड अब हम अपनी दई को मत्की में पलट लेंगे अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप चम्मस से इसको गुठलियां खतम होने तक घुमाएं और आपके पास बीटर है तो आप बीटर से धीरे-धीरे सारी गुठलियां खतम होने तक अपनी दई को फेटें और इसको एक दम बिल्कुल स्मूथ टेक्स्चर में लेकर आए और आप इस तरीके से अगर आपके घर में रही है लकडी की तो आप रही से भी इसको फेट सकते हैं और देखो यह बिल्कुल स्मूथ हो गई है इसमें एक भी गुठली नहीं है अब हम अपने मसाले मिलाएंगे लाल मिज़ नमक काला नमक- राहिता मसाला और हीम-अजीरे को चीरे को रहें Smash in a te de oil अब हम सारे मसालों को मिलाएंगे और आप बीटर से मिलाएंगे तो ज् modular शाड़ा है एकड़म मसाले हमारे अच्छे से मिलगे अब इसमें अपनी बूंदी डालेंगे और बूंदी को अच्छे से मिला देंगे अब रायते में तड़का लगाने के लिए हम तड़की के तयारी करते हैं मैंने फाट रची चेशा रखने ऐगा या अब यमा पसही चेशा बन लेंगे मैंने हींग लिए वो अब बस गैस को स्लो कर दिर और अब गैस को कुछ लोग तड़का लगाते वक्त रायते को ढ़क देते हैं आप चाहें तो ढ़क भी सकते हैं लेकिन मुझे इसी तरीके का रायता पसंद है और मैंने आपको दिखाने के लिए भी तो मैंने इसको ढ़का नहीं है लेकिन इसमें टेस्ट में कोई फरक नहीं आता है अब हम अपने रायते को गार्निश कर देते हैं तो देखिए हमारा टेस्टी टेस्टी डिलीशियस रायता एकदम तयार है कि पूंदी के रायते की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी चैनल को सब्स्राइब करें और बैला इक दवाना ना भूलें तांकि मेरी आनिवाली नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रायें धन्यवाद